आज आज हम लोग बात करने वाले हैं, आज हम लोग बात करेंगे, इस स्टॉक में हम लोग को अपन से एक फ्रेस रैली देखने को मिल सकता है, तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से लाश्न तक देखिएगा, और अगर आप लोग वीडियो पसंद आता है, तो वीडियो को लाइक करके, वीडियो को सेर चरूर करिए, साथ यसाथ बेल अपन को प्रेस करके, नोटिपियसन पे भी क्लिक कर लीजिए, जिससे कि आप लोग वी लेटिस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, इसके साथ ही आ आपको लाइब मार्केट की टाइम में लेटिस्ट अपडेट या और भी किसी स्टॉक के बारे में अपडेट मिलता रहता है, तो चलिए अब बात कर लेते हैं हम लोग बजाज हिंद सुगर के ओपर, स्टॉक में अगर देखेंगे तो आज के सिसन में, इंट्राडे में हम को 5% का एक अच्छा तेजी देखने को मिला, स्टॉक मौर्णिंग से ही strongly open हुआ था और इसका अगर बात करेंगे तो इस पूरे वीक के अगर बात करेंगे तो इस पूरे वीक में स्टॉक तकरीवां 3% के तेजी के साथ क्लोज हुआ है, और प्रीवियस वन मन्त में स्टॉ फिप्टी फूर परसेंट का एक सांदार रैली यहां पर दे चुपा है, अब अगर यहां पर हम लोग लास्ट वन येर की परफोर्मेंस की बात करेंगे तो इस टॉक ने लास्ट वन येर में 135% से ज़्यादा का रिटेंट दिया है, तो नीचे के लेवल से इस स्टॉक में हम लोगों को continuously एक अच्छा वाइंग देखने को मिल रहा है, चलिए बात कर लिते हैं इस टॉक के चार्ट पर डेली चार्ट में अगर हम लोग देखेंगे तो डेफिनिटी डेली चार्ट में हम लोगों को एक अच्छा पैटर्न का फॉर्मेसन देखने को मिल रहा है, इस तो एक flag and pole pattern का formation हम लोगों को इस के daily chart पर देखने को मिल रहा है जो अच्छी भात है जो आज के सेशन में अगर देखेंगे तो जो है अन्मस्थ अपने दे के highest level पर इंक्लोज हुआ है जो के previous पाइट ट्रेडिंग से स्टॉक नहीं कर पा रहा था स्टॉक उपर खुलता था जरूर बट स्टॉक में जो है हम लोगों को सेलिंग प्रिसा देखने को मिलता था फाइनली स्टॉक ने यहां पे 25 उपिस के लेबल के उपर भी क्लोजिंग दे दिया है अब अगर हम लोग वीकली चार्ट के ओपर बात करेंगे तो वीकली कंडल क्लोज हो चुका है आज की सेसिंग में क्लिरली आपको यहां पे दिख रहा है जो वीकली चार्ट में आपको एक अच्छा ब्रेकाउट कंडल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है वीकली चार्ट में आपको breakout का formation क्यों देखने को मिल रहा है क्योंकि अगर यहां पे देखेंगे July 2021 में stock इस level को touch किया था उसके stock में fall देखने को मिला वापस से यहां पे stock 22 के level तक जरूर गया 2022 में again fall देखने को मिला वापस से stock इस level को आया और finally यहां पे stock ने इस level को cross करके closing दिया है तो एक अच्छा consultation range जो है हम लोगों को near times में देखने को मिल रहा है यह आपको break हुआ है 10 रूपीज से 24 रूपीज का जो consultation range था यह आपको breakout होता हुआ weekly chart पे देखने को मिल रहा है लेकिन stock ने एक multi year breakout दिया है कौन से level पे दिया है यहां पे monthly chart के ओपर हम लोगों अगर बात करेंगे monthly chart के ओपर चलते हैं और यहां पे अगर हम लोग देखेंगे तो stock में clearly आपको दीखेगा जो अगस्त मंत का candle जो close हुआ है अगस्त मंत का candle close हुआ है वो आपको 2015 के बाद 2015 के 2014 के जुलाई मंत के बाद stock जो है first time इस level के ओपर close दिया है 22 23 रूपीज के level के ओपर stock जो है आपको 9 येर के बाद closing दिया है तो एक अच्छा closing है last time जो है 22 23 रूपीज के level के ओपर stock ने आपको closing दिया था in the month of July 2024 अगस्त में यहां पर breakdown हम लोगों को दिखने को मिला था उसके बाद से differentlı यहां पर multiple time stock ने इस level को कुछस किया है यहां पर ही जबी चायाğ. यहां पर the return of 2019 इस यह भी है आपको breakout गानल का formation हम लोह को देखने को मिलता है तो एक Multi year breakout है nine year के बाद stop ने यहां पर breakout दिया है अब इस stock में हम लोगों को phrase तेजी देखने को मिल सकता है stock अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो stock जो है उपर की side में 200 के level के side जा सकता है क्योंकि यहाँ पर stock में हम लोगों को kind of एक rounding bottom pattern का formation देखने को मिल रहा है 2014 से एक base बना रहा था इस base का breakout हम लोगों को देखने को मिल चुका है अब अगर उपर की side बात करेंगे तो यहाँ पर जो immediate resistance आपको इस stock में देखने को मिलेगा वो मिलेगा आपको 40 rupees के पास एक पहला resistance है अगर इस level के उपर sustain करता है तो फिर जो पहला resistance stock को मिलेगा वो 32 rupees के लेवल के पास मिलेगा 32, 34 यह आपको एक important resistance है इस level के उपर निकलता है तो फिर जो है stock में हम लोगों को 64, 65 का level देखने को मिल सकता है और इस level के उपर अगर निकलता है तो again जो है यहां पे आपको 114, 115 का assistance level और फिर आपको 200 का level देखने को मिल सकता है लेकिन इन सभी levels को आने में time लगेगा immediately आप expect नहीं कर सकते जो सबसे पहला level होगा वो यहां पे जो ध्यान देने वाला level है वो है 32 to 34 का level यहां पे 32 to 34 का level है तो यहां पे current level से अगर हम लोग बात करेंगे तो current level से हम लोगों को उपर की साइड में जो है 33, 35% का एक अच्छा upside देखने को मिल सकता है अगर आपके पास already stock है तो आप यहां पे hold करके रख सकते हैं यह अच्छा pattern का formation देखने को मिल रहा है और अब यहां पे stock जो है continuously ऊपर की साइड momentum करना start कर सकता है तो इसी वज़े से जो है अगर आपके पास already है आप hold करके रखे अगर आप यहां पे current market price पे लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं नीचे की साइड में जो है आप अपने SL को 12 बेस के नीचे रख सकते हैं monthly closing basis पे ऊपर की साइड में जो है आपको एक बड़ा target देखने को मिल सकता है पहला यहां पे 32 33 के लेवल होगा यह एक resistance लेवल है थोड़ा सा यहां पे stock hold कर सकता है क्योंकि काफी टाइम के बाद stock इस लेवल को hit करेगा फिर देफिनेटली थोड़ा वह selling pressure से देखने को मिलेगा बट एक अच्छा time के बाद breakout आया है तो यहां पे slow and steady stock में बड़ा momentum देखने को मिल सकता है यहां पे 200 की level के side momentum अब करना start कर चुता है तो slow and steady next आपको 2-3 year के अंदर stock में एक बड़ा momentum देखने को मिल सकता है क्योंकि एक multi-year breakout अगर हो रहा है जिसका मतलब कहने के fundamentally company में काफी कुछ सुधार होने वाला है क्या फिर हो रहा है और इसी वज़े से यहां पे investors का वापस से confidence build-up होना start हो चुका है जो की चार्ट पे आपको breakout के रूप में देखने को मिल रहा है तो आई हो आप लोगों को सभी points जो है बिल्कुल clear हो गया होंगे तो आपको वीडियो पसंदाया हूँ अनलेसिस अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करके चैनको सब्सक्राइब चरूब करणे झालेसितो अच्छा लाइक करके बाता है झाल झाल